नमस्कार स्वागत है आपका फल्मी बीट में आपके साथ मैं हूँ दिपिका नयार अपनी फल्मों के अलावा मौनी रॉइ आजकल अपने बोर्ण लुक के चलते चर्चाओं में बनी रहती है वो आए दिन अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर अपनी होट तस्वीरे शेयर करती रहती है हाल ही में उन्होंने अपने कुछ तस्वीरे इंस्टगराम पर शेयर की है जिसमें वो एक अलग अनास में दिखाई दी रही है यकीन न हो तो आप खुद तस्वीरी देख सकते हैं दरसल गर्मियों का मौसम चल रहा है ऐसे में तस्वीरों में मौनी रौई पेड़ की च्छाओ में लेट कर अराम करती हुई नजराई है तस्वीर में मौनी रौई हरी भरी घास में लेती हुई दिखाई दी रही है मौनी के चारो तरह फूल गिरे हैं ये नजराः वाकई शांदार है इस दोरान मौनी ग्रीन मस्टरड कलर के आउटफिट्स में नजर आई इस समय इस ड्रेस में मौनी वाकई कमाल की लग रही थी इतना ही नहीं अराम फरमाते फरमाते मौनी कैमरे के आगे पोस देना भी नहीं भूली यही बचा है कि उन्होंने एक से बढ़कर एक पोस दिये आपको बताते कि टीवी के बाद आप मौनी रॉय बॉली वूड में एक जाना पहचाना नाम बच चुकी है हाल ही में उनके फिल्म रॉलीज हुई थी जिसे काफी जादा पसंद किया गया था इसके लावा मौनी मेड इन चाइना और बरमास्त में भी नजर आने वाली है मौनी रॉय अपनी फिल्मों को लेकर फुक फुक के कदम रख रही है मौनी रॉय के हाथ में इस वक काफी सारे प्रोजेक्ट्स हैं जिनमें वो बीजी नजर आती है बात अगर मौनी रॉय के टीवी सीरियल्स की करने तो मौनी रॉय बहुत जल्द नागिन थ्री के फिनाले में नसर आने वाली है ऐसे में कहना गलत नहीं होगा कि नागरानी शिवांगी एक बार फिर धमाकेदार वापसी करने वाली है बेरहाल देखना ये होगा कि नागिन थ्री में मौनी की वापसी कैसी होती है क्योंकि फैंस मौनी को नागिन के रूप में देखना चाहते हैं और मौनी इसी सीरियल्स से काफी ज़ादा हिट हुई थी और वो फैंस के दिलों में राज करने लगी थी इतना ही नहीं मौनी ने इस सीरियल से घर घर में पहचान बना ली थी इसके बाद मौनी ने टीवी की दुनिया को अलविदा कह दिया था और बॉलिवूट में धमाकिदार एंट्री ली थी वो भी अक्षिकमार की फिल्म गोल के जरिये बेरहाल नाकिन थ्री में मौनी रॉय एक बार फिर नजर आने वाली है खेर हमारे इस वीडियो में पस्तना ही लेकिन बाकी वीडियोज के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलेगा